हलो एब्रिवान वेलकम टो माई चैनल कैसे आप लो मैं बहुत दिनों के बाद आज वीडियो बना रही हूँ एक्चुली मेरे एक्जाम चल रहे हैं अभी भी खत्म नहीं हुआ है और एक बाकी है अभी में ये वीडियो मेरे कॉलेज से ही बना रही हूँ अभी जस निकली एक्जाम होल से तो और ये वीडियो में ये नए मेरे नए चैनल है जो पुराना चैनल था उस पर पता नहीं कुछ टेक्निकल इशू के कारण में उसे लॉग इन नहीं कर पा रहे हूं दुबारा तो अभी ये न्यू चैनल पर नया वीडियो मेरा फर्स वीडियो और अभी अभी तो कॉलेज पर हूँ चलो ठीक है मैं अप लोगों मेरे कॉलेज दिखा देती हूं और यह है गेट नंबर वान जहां से अभी हम लोग एंटर करेंगे कि यहां पर जो अपनों देख रहे हैं यह सिटिंग एरिया जब स्टुडेंट्स की ब्रेग होते हैं तो यहां पर आके रेस्ट करते हैं बैठते हैं और यह पूरा कॉलेज का केंपस है और यह रहां गॉलेच देरानातुन कॉलेच सबसे पहले में आपको दिखा देते हूं जो यह घूलेज जिसके नाम पर बना हैं उनका स्टेच्छ यहाँ पर मिस्टर लेध देरानातुन जी का यहाँ पर आप देख सकते हैं यह स्टेच्छू और यहां पर गार्डेन भी है सुन्दर सा और यह कॉलेज का में एंट्रेंस यहां से हम जा सकते हैं यह है कॉलेज मैं आपको दिखाना चाहती हो कि यह है आर्ट गैलरी यह अब देख सकते हैं हमारी कॉलेज के स्टुडेंस इतने टैलेंटेर हैं नहीं अच्छे ड्रोइंग्स बनाया हैं कि अच्छेंग्स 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 कर दो कि अच्छेंग्स अच्छेंग्स ड्रोफ इस साइट आपका होगा स्टुडेंट इन ओफीस एन लाइबरी और यह है आर्ट गेलरी नंबर टू जो पहले में दिखाया था आपको वह गैलरी नंबर वन था और यह गैलरी नंबर टू यहाँ पर भी बहुत अच्छे चीप एंटिंग्स हैं आप देख सकते हैं सुरी थोड़ा वो रिफ्लेक्शन के वज़े से आपको क्लेरली दिखाई नहीं दे रहा होगा अपने कोशिश करती है थोड़ा आपको दिखाने के लिए अच्छे से और यह आगे है हिंदी और इंग्लिस डिपार्टमेंट और इस साइब पर है एक चोटा सा गार्डेन एंची सी गार्डेन और यह है देरन अतुन कोलेज का फुटबल ग्राउंड आप देख सकते हैं बहुत ही बड़ा फुटबल ग्राउंड है और वो जो आगे है वो है ओडिटरियम तो ठीक है फ्रेंट्स आज को वीडियो में बस इतना ही अभी मैं घर जा रही हूँ होब कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में हुआ है हुआ है